इस video में आज मैं आपको दो तरीके से धोती को पहनना बताऊंगी। दोनों तरीके से आप धोती को ट्राई कर सकते हैं। जो तरीका आपको इजी लगे आप उस तरीकों को ट्राई कर सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं pragati. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि हम अपनी नॉर्मल साड़ी से धोती लुक कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ये एक सिंपल प्रिंटेड साड़ी है जो आप वो video में देख रहे हैं। इससे मैंने धोती लुक क्रिएट किया है। किसी भी टॉप या किसी भी ये शॉर्ट कुर्ती के साथ आप इस धोती को ट्राई कर सकते हैं। अगर आपकी प्लेन साड़ी है या प्रिंटेड साड़ी है तो आप इस लुक को ट्राई कर सकते हैं। जब भी आज आप इस धोती लुक को क्रिएट करेंगे तो ध्यान रखिएगा, अगर आप प्लेन टॉप पहनते हैं या प्लेन कुर्ती पहनते हैं तो प्रिंटेड साड़ी लीजिएगा। अगर आप प्रिंटेड टॉप या प्रिंटेड कुर्ती का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप प्लेन साड़ी का यूज़ कीजिएगा। फर्स्ट धोती लुक को क्रिएट करने के लिए यहाँ पर मैंने साड़ी को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, यानी कि इक्वली दो बराबर भागों में बांट लिया है। और यहाँ पर हम एक टाइट not बना लेंगे, यानी कि गांठ लगा लेंगे। साड़ी को अब हम यहाँ पर लेफ़्ट लेग से नीचे लेते हुए ऊपर को लेके आएंगे और जो ये हम स्टार्टिंग वाला पार्ट है इसकी हम प्लीट्स बनाएंगे। इसमें एक पॉइंट आपको याद रखना है, जो ये फॉल वाला पार्ट है इसको हम अंदर कर लेंगे, वरना हमारी जो फॉल है वो धोती में बाहर से दिखेगी। इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करके अब अपनी प्लीट्स को बनाएंगे। हम यहाँ पर छोटी-छोटी प्लीट्स बनाएंगे। जितनी छोटी प्लीट्स होंगी उतनी ही अच्छी धोती का फ्लेयर आएगा। प्लीट्स बनाने के बाद इसको हम बेली बटन के बीचों बीच यहाँ पर टक कर लेंगे और यहाँ पर चाहें तो आप सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं, क्योंकि मैं जस्ट आपको ट्राई करके दिखा रही हूँ इसलिए मैंने अभी यहाँ पर सेफ्टी पिन नहीं लगाया है। अब हम यहाँ पर मेज़र कर लेंगे कि पीछे यहाँ पर हमको धोती को टक करना है, उतने पार्ट को छोड़कर हम बाकी की प्लीट्स बना लेंगे। ये सारी प्लीट्स को बनाने के बाद हम प्लीट्स को अच्छे से गैदर कर लेंगे और जो हमारा बैक वाला पार्ट है वहाँ पर बीचों बीच इसको भी टक कर लेंगे। पीछे जो हम प्लीट्स को टक करेंगे इसको भी हम अच्छे से लास्ट में सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। अभी हमारा एक लेग का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। देखिए अभी ये हमारी धोती यहाँ से कितना लूज़ है। इसको कैसे करना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तब तक हम अपने राइट लेग वाले धोती को भी उसी तरीके से सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए रेडी कर लेंगे। पर भी हम सेम उसी तरीके से प्लीट्स को बनाएंगे और बेली बटन के बीचों बीच इसको भी टक कर लेंगे। जब भी आपको धोती लुक क्रिएट करने के लिए साड़ी को सिलेक्ट करना हो तो आप ओवरऑल पूरे में प्रिंट सेम प्रिंट हो उसी टाइप की साड़ी को लीजिएगा। उसमें पल्लू वाला पार्ट अलग नहीं होना चाहिए। सेम पूरी फुल प्रिंटेड साड़ी होगी तो उसमें बहुत अच्छा धोती लुक आएगा, या फिर आपकी साड़ी बिल्कुल प्लेन हो तो उसमें भी आपका धोती लुक बहुत अच्छा आएगा। बैक की प्लेट को भी हम सेम उसी तरीके से बनाएंगे और पीछे उसको भी हम टक कर लेंगे और पीछे भी हम उसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे।
उसके बाद आगे फ्रंट में हम धोती को एक अच्छा टाइट फिटिंग देने के लिए ये जो हमारा लूज़ वाला पार्ट है उसको ऊपर लेकर बिल्कुल बेली बटन के पास टक कर लेंगे। सेम दूसरी लेग के भी लेग में भी हम यही प्रोसेस को फॉलो करेंगे। इस तरीके से हम यहाँ पर टक कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये धोती लुक कितना परफेक्ट और अच्छा आया है, बिल्कुल नीट। अब चलिए आइए चलते हैं दूसरा तरीके से धोती को हम कैसे पहन सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी हम साड़ी को टू पार्ट्स में डिवाइड करके एक नॉट बना लेंगे और लेफ़्ट लेग से धोती को निकालते हुए प्लीट्स बनाएंगे। इसमें प्लीट्स थोड़ा दूसरी तरीके की बनेंगी। इसमें हम ऊपर से सारी प्लीट्स बनाकर बैक में टक करेंगे। ये जो पिक्चर अभी आपके सामने शो हो रही है, मेरे बेटे ने जो धोती पहनी हुई है इसको मैंने वाइट दुपट्टे से बनाया है। अगर इस धोती लुक को आपको बच्चों के लिए क्रिएट करना है तो अपने नॉर्मल किसी दुपट्टे से भी आप इस धोती लुक को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे बच्चों के स्कूल में फंक्शन होता है, जन्माष्टमी होती है या फिर बच्चे को किसी रोल प्ले के लिए रेडी करना है तो इस टाइप की धोती आप खुद से अपने घर में किसी दुपट्टे से बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब मैंने एक साइड की प्लीट्स को बैक साइड में टक कर लिया है। इसी तरीके से सेम आप राइट साइड वाली लेग की भी प्लीट्स बनाकर उसे पूरी सारी प्लीट्स को बैक में टक कर लेंगे। अगर आपको मेरा video अच्छा लगे तो video को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और आप मेरा video फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए video के नोटिफिकेशन आप सबसे पहले देख पाएंगे। पीछे टक करने के बाद इस धोती से भी हम दो लुक बना सकते हैं, जैसा कि मैं अभी आपको दिखाऊंगी। ये कुछ प्लीट्स को हम एक साथ इकट्ठा करेंगे और हम आगे की तरफ लाएंगे और एक साथ गैदर करने के बाद इससे भी हम एक लुक और क्रिएट कर सकते हैं, जैसा कि मैं अब आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए पूरी प्लीट्स को एक साथ लेने के बाद बीच में एक साथ लाकर हम उसे सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो इस टाइप का एक फ्रिल वाला लुक हमारा रेडी हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर हम इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो इसका आप सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद फ्रंट और बैक का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। तो एक लुक तो ये हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट लुक को कैसे क्रिएट करेंगे। तो ये हम पीछे से धोती को एक टाइट से फिटिंग देने के लिए एक साथ पूरी साड़ी को ले लेंगे और फ्रंट में हम बेली बटन के पास उसको मेज़र कर लेंगे कि हमें ऊपर कितना टक करना है। तो यहाँ पर मैंने मेज़र कर लिया है, इसकी प्लीट्स बना लेंगे और प्लीट्स बनाने के बाद हम इस तरीके से उसे भी बेली बटन के पास टक कर लेंगे। इसमें भी यहाँ पर भी मैं आपको दो तरीके से प्लीट्स बनाना बताऊंगी। एक तो मैंने जैसे इस राइट लेग वाली में प्लीट्स बनाई है। सारी प्लीट्स को अच्छे से गैदर करने के बाद उनको हम अच्छे से एक साथ मैनेज कर लेंगे। मैनेज करने के बाद उसको फ्रंट में बेली बटन के पास टक कर लेंगे तो हमारी धोती की परफेक्ट फिनिशिंग आ जाएगी। उसके बाद अब हम बनाएंगे अपनी लेफ़्ट लेग की प्लीट्स को। लेफ़्ट लेग की प्लीट्स को बनाने के लिए पीछे से हम साड़ी के जितने भी पूरा जितना भी लूज़ वाला पार्ट है उसको पूरा एक साथ ले लेंगे और यहाँ पर बेली बटन के पास इसको मेज़र कर लेंगे और बाकी जितना भी साड़ी का जो फैब्रिक बचा है उसकी सारी की प्लीट्स बना लेंगे।
यहाँ पर मैं आपको जैसे प्लीट्स बनाना दिखा रही हूँ उस तरीके से भी आप प्लीट्स बना सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी प्लीट्स बनाना नहीं आता है, अगर आप प्लीट्स बनाने में बिल्कुल ही बिगनर हैं तो इस तरीके से फोल्ड कर कर के भी आप अपनी सारी प्लीट्स को बना सकते हैं और ये बहुत ही इजी तरीका है। देखिए जैसे कि मैं फोल्ड कर रही हूँ, एक के ऊपर एक करके फोल्ड करके आप इस तरीके से अपनी प्लीट को बना सकते हैं। सारे फैब्रिक को एक साथ गैदर करने के बाद इसको भी हम बेली बटन के पास टक कर लेंगे तो इस साइड का भी परफेक्ट लुक हमारा रेडी हो जाएगा धोती का। यहाँ पर मैंने ये प्रिंटेड टॉप पहना हुआ है, उसके साथ इसका लुक उतना अच्छा नहीं लग रहा है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, प्लेन कुर्ती या प्लेन टॉप के साथ इसका लुक बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये प्रिंटेड धोती है। फ्रंट और बैक की जो दो प्लीट्स हमने बनाई है वहाँ पर आप अंदर से सेफ्टी पिन से सिक्योर भी कर सकते हैं। तो बिल्कुल कंफर्टेबल धोती हमारी रेडी हो चुकी है। देखिए इसमें प्लीट्स भी कितनी अच्छी आई हैं। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye.